हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? 11 जनवरी 2024 एक बार फिर एक नया सेशन लेकर मैं हिमांशु आप सभी का स्वागत करता हूं अपने सेशन पर। अर्थव्यवस्था की स्थिति के अनुसार भारतीय रिजर्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार चार प्रतिशत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक लक्ष्य को प्राप्त करने में प्राथमिक चुनौती के रूप में क्या पहचाना गया है? तो यह है राइजिंग फूड प्राइसेस। आरबीआई को अर्थव्यवस्था की स्थिति रिपोर्ट में हाल ही हाल ही की प्रगति में संभावित व्यवधानों की आशंका जताते हुए चार प्रतिशत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक लक्ष्य को प्राप्त करने में प्राथमिक चुनौतियों के रूप में बढ़ती खाद्य कीमतों की पहचान की गई है। पादप स्वास्थ्य प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होने वाला है? तो ये है हैदराबाद। पादप स्वास्थ्य प्रबंधन 2023 पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 15 से 18 नवंबर तक हैदराबाद, भारत में आयोजित होने वाला है, जिसका आयोजन plant protection association of India द्वारा किया गया है, जो पादप स्वास्थ्य प्रबंधन में वैश्विक सहयोग को बढ़ावा देता है। राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा संयुक्त राज्य परिषद के प्रशासनिक सम्मेलन के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है शकुंतला भाया। राष्ट्रपति जो बाइडन ने एक समर्पित कानूनी पेशेवर शकुंतला एल भाया को उनके कानूनी अनुभव और न्याय और वकालत के प्रति प्रतिबद्धता को मान्यता देते हुए संयुक्त राज्य परिषद के प्रशासनिक सम्मेलन के सदस्य के रूप में नियुक्त किया। <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय छात्र किस तारीख को है? दो हज़ार तेईस में दुनिया भर में दिवस मनाया जाएगा। तो ये है सत्रह नवंबर। अंतर्राष्ट्रीय छात्र उन्नीस सौ उनतालीस में प्राग में एक विश्वविद्यालय पर नाजी आक्रमण से संबंधित ऐतिहासिक महत्व महत्व की स्मृति में विश्व स्तर पर छात्रों के लचीलेपन और योगदान को स्वीकार करने के लिए शुक्रवार सत्रह नवंबर को दुनिया भर में 2023 दिवस मनाया जाता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास व्यायाम मित्र शक्ति 2023 का नौवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये है पुणे। व्यायाम मित्र शक्ति 2023 पुणे के औंध में आयोजित किया जा रहा है, जिसमें चुनौतियों से निपटने और क्षेत्रीय सुरक्षा में योगदान देने के लिए भारत और श्रीलंकाई सैन्य बलों के बीच सहयोग पर जोर दिया गया। हाल ही में किसने स्पेन के प्रधानमंत्री के रूप में पुनः चुनाव जीता? तो इनका नाम है पेड्रो सैंचेज। पेड्रो सैंचेज ने करीबी मुकाबले वाले संसदीय चुनाव में सफलतापूर्वक जीत हासिल की और स्पेन के प्रधानमंत्री के रूप में अपना पुनः चुनाव सुरक्षित कर लिया। उनकी जीत कैटालोनियन अलगाववादियों के लिए विवादास्पद माफ़ी समझौते से प्रभावित थी। हाल ही में किसने इक्कीस हज़ार पाँच सौ फीट की ऊंचाई से माउंट एवरेस्ट के पास स्काई डाइविंग की भूतपूर्व उपलब्धि हासिल की? तो इनका नाम है शीतल महाजन। शीतल महाजन ने माउंट एवरेस्ट के पास एक साहसी स्काई डाइव पूरा करने वाली पहली महिला बनकर इतिहास रचा। इक्कीस हज़ार पाँच सौ फीट की प्रभावशाली ऊंचाई से छलांग लगाई और चरम खेलों में लैंगिक बाधाओं को तोड़ते हुए कुशलतापूर्वक काला पत्थर चोटी पर उतरी। <clears throat> हाल ही में किस संगठन ने hello Nariyal friends of coconut trees F O C T call centre सुविधा लॉन्च की? तो ये है coconut development board. Hello Nariyal नारियल किसानों को समर्थन देने और खेती के तरीकों में सुधार करने के लिए नारियल विकास बोर्ड द्वारा friends of coconut trees call centre सुविधा शुरू की गई थी। कौन चौथी बार 2024 में छियानवे अकादमी पुरस्कार की मेज़बानी करने के लिए तैयार हैं? तो ये है जिमी किमेल। जिमी किमेल को 2024 में छियानवे अकादमी पुरस्कारों के मेज़बान के रूप में घोषित किया गया है, जो इस प्रतिष्ठित कार्यक्रम की मेज़बानी करने का उनका कुल चौथा मौका है। 2023 में उनके सफल कार्यकाल के लिए इस निर्णय में योगदान दिया।
भारतीय नौसेना द्वारा पनडुब्बी रोधी युद्ध शैलो वाटर क्राफ्ट परियोजना के हिस्से के रूप में लॉन्च किए गए चौथे पोत का नाम क्या है? तो इसका नाम है अमीनी। अमीनी स्वदेशी जहाज निर्माण में प्रगति को प्रदर्शित करते हुए भारतीय नौसेना द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया anti submarine warfare shallow water craft project का चौथा पोत है। कैसा लगा आपको 11 जनवरी का सेशन? कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंत सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। कल फिर मुलाकात होगी एक नए सेशन के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।